Bhopal से एक और बड़ी जानकारी अपने दर्शकों को दे दें। ईदगाह में नहीं होगी नमाज, गृह विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। इसके लिए धार्मिक स्थल पर अधिकतम 50 लोग ही इकट्ठे हो सकते हैं। ईदगाह को छोड़कर सभी धार्मिक स्थल पर आदेश लागू होगा। 31 जुलाई तक प्रभावी रहेगा आदेश। बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं। धार्मिक स्थल पर अधिकतम 50 लोग ही जुट सकते हैं और ईदगाह को छोड़कर सभी धार्मिक स्थल पर आदेश लागू होगा। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, 31 जुलाई तक प्रभावी रहेगा आदेश। शब्बीर अहमद लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। शब्बीर, एक बड़ा आदेश कह सकते हैं क्योंकि बकरीद के समय पर इस तरीके के आदेश आना, क्या इस वक्त प्रदेश में स्थिति है, क्या इसकी जरूरत थी क्या, या कोविड गाइडलाइन के तहत इसे मंजूरी मिल सकती थी?
देखिए, कल मुस्लिम समाज के कुछ प्रतिनिधि मंडल जो है मुख्यमंत्री से मिलने पहुंचे थे और ज्ञापन दिया था कि एक जो ईद आने वाली, यानी कल ईद है इक्कीस जुलाई को, उसके दिन ईदगाह को खोला जाए क्योंकि मुस्लिम समाज ईदगाह में ईद की नमाज अदा करता है। और उसी की मांग को लेकर उन्होंने साथ साथ ये भी कहा था कि तमाम मस्जिदों को भी खोल दिया जाए और जो हिंदू संगठन है वो उनकी तरफ से भी मांग की जा रही थी कि मंदिरों को खोला जाए क्योंकि जो कोरोना के केस है वो लगातार कम हो रहे हैं।
जी।
इसी सबके बीच गृह विभाग की तरफ से आदेश जारी किया गया है कि Madhya Pradesh के तमाम मस्जिद हो या मंदिर हो या तमाम जितनी भी धार्मिक स्थल है Madhya Pradesh के, वो सबको खोल दिया गया है, लेकिन उसमें सिर्फ पचास फीसदी पचास लोगों के साथ ही आप वहां पर पूजा अर्चना कर सकते हैं, वो भी कोविड गाइडलाइन का पालन करते हुए।
जी
लेकिन इसमें एक ब्रैकेट में एक चीज डाली गई है, उसमें यह कहा गया है कि ईदगाह को छोड़ के, यानी ईदगाह में नमाज नहीं होनी है ईद की, क्योंकि होता यह है कि एक शहर में ईदगाह एक ही होती है, उसके कारण आ, सरकार का ये तर्क रहा होगा कि पूरे शहर के जो मुस्लिम समाज के लोग हैं वो ईदगाह आएंगे और भीड़ बढ़ेगी और सोशल डिस्टेंसिंग के कहीं ना कहीं धज्जियां उड़ती नजर आएगी और उससे काफी दिक्कतें आ सकती है कोरोना में। इसी सबको बात को ध्यान में रखते हुए सरकार का ये कह सकते हैं कि अच्छा फैसला है।
बिल्कुल
जी।
शब्बीर, बने रहिए आप हमारे साथ।